फ्रेंड, आज की ये वीडियो एक collaboration वीडियो है और ये मैं रूना सिस्टर के साथ में करने जा रहा हूँ, जिनके चैनल का नाम है Runa Side Stories. तो मैं सिस्टर का welcome करता हूँ। रूना सिस्टर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल टेक्निकल इमरान पर। सिस्टर, मैं चाहता हूँ आप मेरी ऑडियंस को अपने बारे में बताएं और अपना इंट्रोडक्शन दीजिए।
हेलो फ्रेंड, सबसे पहले मैं बहुत बहुत thanks करना चाहूँगी इमरान जी का, जिन्होंने आज मुझे अपने चैनल टेक्निकल इमरान पर इनवाइट किया है। और आप लोगों से बताना चाहूँगी कि मेरा नाम है रूना और मेरे चैनल का नाम है Runa Side Stories. मैं अपने चैनल पर यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स और ट्रिक्स देती हूँ। मैं सर से कहूँगी कि वो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड कर देंगे मेरे चैनल का, आप लोग चाहें तो मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मैं सर से कहूँगी कि उन्होंने जो क्वेश्चंस रेडी किए हैं वो मुझसे पूछें, ताकि आप लोगों को आपकी यूट्यूब जर्नी में बहुत ज़्यादा हेल्प हो पाए। तो स्टार्ट कीजिए सर।
तो सिस्टर, मेरा सबसे पहला क्वेश्चन है आपसे, आप यूट्यूब पर कब से काम कर रहे हो और आपने अपना यूट्यूब चैनल कब स्टार्ट किया?
तो सबसे पहले इन्होंने मुझसे पूछा है कि मैं यूट्यूब पर कब से काम कर रही हूँ और मैंने अपना चैनल कब क्रिएट किया। तो मैंने अपना चैनल दिसंबर 2021 में क्रिएट किया था और मैं यूट्यूब पर तब से ही काम कर रही हूँ। लेकिन पहले मैं अपने इसी चैनल पर कुकिंग ट्यूटोरियल्स वीडियो डालती थी, मतलब रेसिपी वीडियोस डालती थी। लेकिन धीरे-धीरे मैंने देखा कि वो मेरा पैशन नहीं था। कुकिंग पसंद है और कुकिंग तो हर हाउसवाइफ को करनी ही पड़ती है, पहले भी कर रही थी, वीडियोस में भी की और अब भी कर रही हूँ।
सिस्टर, आपने क्या सोचकर यूट्यूब पर काम करना स्टार्ट किया और क्या जो लोग यूट्यूब पर आना चाहते हैं, यूट्यूब पर काम करना चाहते हैं, उनको यूट्यूब पर आना चाहिए, यूट्यूब पर काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसके बारे में कुछ बताएंगे आप कि यूट्यूब कैसा प्लेटफॉर्म है?
तो इनका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्होंने मुझसे पूछा है कि मैंने क्या सोचकर यूट्यूब पर काम करना स्टार्ट किया और क्या जो लोग यूट्यूब पर आना चाहते हैं उन्हें यूट्यूब पर आना चाहिए, काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और यूट्यूब एक कैसा प्लेटफॉर्म है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैंने तो जब यूट्यूब स्टार्ट किया था तो मुझे यूट्यूब के बारे में इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं थी, बस ऐसे ही मैंने यूट्यूब पर चैनल क्रिएट कर लिया था। लेकिन पिछले सात आठ महीने में मैंने यूट्यूब के बारे में बहुत कुछ सीखा है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस गेन किया है और मुझे लगता है कि जो भी लोग अब जो भी लोग यूट्यूब पर आना चाहते हैं, अपना चैनल क्रिएट करना चाहिए तो उन्हें करना चाहिए, क्योंकि यूट्यूब आपके पास एक ऐसा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जिस पर आप इतनी ज़्यादा ग्रोथ कर सकते हो कि आप सोच भी नहीं सकते। तो आपको यूट्यूब पर अपना लक ज़रूर ट्राई करना चाहिए।
सिस्टर, मैंने देखा है ज़्यादातर जो लेडीज़ होती हैं, औरत या लड़कियां जो होती हैं, ये ज़्यादातर अपना कुकिंग का चैनल बनाती हैं या तो फिर ब्लॉग का चैनल बनाती हैं। आपने टेक कैटेगरी क्यों चूज़ किया, इसके बारे में कुछ आप बताएंगी?
तो इनका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये पूछते हैं कि जो लेडीज़ होती हैं वो ज़्यादातर कुकिंग या व्लॉग चैनल्स ही बनाती हैं, तो मैंने टेक कैटेगरी क्यों चूज़ की? तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया आपको, दो तीन बातें हैं इसको लेकर। वो ऐसा है कि एक तो मेरा स्टडी बैकग्राउंड कंप्यूटर से रिलेटेड रहा है, तो मुझे टेक में बहुत ही इंटरेस्ट रहा है। दूसरा, जब मैंने यूट्यूब पर सर्च करना शुरू किया कि मैं अपने चैनल को ग्रो कैसे करूं, लाइक पहले मैंने आप लोगों को बताया कि मैंने भी कुकिंग से ट्राई किया था, लेकिन फिर जब मैंने सर्च किया कि मैं अपने चैनल को ग्रो कैसे करूं, तब मैंने देखा कि अगर मुझे वीडियोस बनाने हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा चेकआउट करना पड़ा कि मुझे क्या करना है अपने वीडियो को ग्रो करने के लिए, एसईओ कैसे करना है, टैग्स कैसे लगाने हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसी लाइन में अपने लक को ट्राई किया जाए, और मुझे ये पर्सनली अच्छा भी बहुत लगा। ऐसा ऐसे कि ये मेरा पैशन रहा है, इसलिए मैंने इसी में काम करना पसंद किया।
सिस्टर, अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप यूट्यूब पर किसको अपना गुरु मानती हैं जिससे आप मतलब बहुत कुछ सीखी हूँ, यूट्यूब पे आप बहुत कुछ उनसे सीखी हूँ और उनको अपना गुरु मानती हूँ?
तो नेक्स्ट क्वेश्चन इन्होंने मुझसे पूछा है कि मैं यूट्यूब पर किसको अपना गुरु मानती हूँ जिनसे मैंने अपने बहुत कुछ सीखा हो। तो सबसे पहले आपको बताना चाहूँगी कि टेक में बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े क्रिएटर्स हैं जो हमें बहुत कुछ टीच करते हैं यूट्यूब पर ही, तो मैं उन सब से ही बहुत कुछ सीखती हूँ। और जो पर्सनली गुरु किसको मानती हूँ, तो कह सकते हैं कि Tech Aishwarya मैम को एक तरह से मैं अपनी इंस्पिरेशन मानती हूँ, क्योंकि उनसे ही मोटिवेट होकर मुझे ये प्रेरणा मिली है, आप कह सकते हो कि मैं भी इस लाइन में काम करूं और लोगों को कुछ करके दिखाऊं, अपनी कुछ फेस वैल्यू बनाऊं, कुछ कमा कर दिखाऊं सबको इस चैनल के थ्रू, इस मीडियम के थ्रू, यूट्यूब के थ्रू।
सिस्टर, आप collaboration और Interview video शूट करती हैं तो आपसे कोई मतलब Collab करना चाहे या Interview करना चाहे, Interview video शूट करना चाहे आपके साथ में, तो वो आपसे कैसे कांटेक्ट करेगा, इसके बारे में आप कुछ बताएंगी, किस तरह से वो आपसे कांटेक्ट कर सकता है?
तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई का, वो ये है कि अगर कोई आपके साथ Collab करना चाहता है या Interview वीडियो शूट करना चाहता है तो वो मुझे किस तरह से कांटेक्ट करना चाहता है। सबसे पहली बात मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी, एक जो सबसे अच्छा तरीका है, एक जो सबसे अच्छा तरीका है कांटेक्ट करने का, आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, या फिर मैंने आपको एक ईमेल आईडी भी प्रोवाइड किया है अपने अबाउट सेक्शन में, आप मुझे उस पर भी मेल कर सकते हैं। और जो तीसरी चीज़, मैं आपको कुछ दिनों में अपने चैनल पर अपना फ़ोन नंबर प्रोवाइड करवाने वाली हूँ, आप सब लोगों के लिए ही वो नंबर होगा, आप जब चाहें मुझे उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा मीडियम होगा, मैं एक नंबर आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ जिस पर आप मेरे साथ बातें कर सकते हैं और अपनी कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।
तो सिस्टर, आप जाते जाते मेरे ऑडियंस को अपना एक्सपीरियंस या कुछ टिप्स शेयर करेंगी जिससे कि वो अपने यूट्यूब चैनल पे जो हमारे न्यू क्रिएटर हैं वो अपने यूट्यूब चैनल पे कुछ हेल्प पा सकें और उनका जो यूट्यूब चैनल है उस पर वो ग्रो कर सकें, आगे बढ़ सकें। इसके बारे में आप इनको कुछ टिप्स शेयर करेंगी जिससे ये अपने चैनल पे ग्रो हो सकें।
तो लास्ट में मैं कहना चाहूँगी कि Imran ji, thank you so much, आपने मुझे अपने चैनल पर इनवाइट किया।
और मुझे आपके चैनल पर आकर बहुत अच्छा लगा। आपने बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल क्वेश्चंस पूछे जो सब न्यू क्रिएटर्स की बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं उनकी यूट्यूब जर्नी में। आप सब लोगों से भी बस मैं यही कहना चाहूँगी कि अगर आप यूट्यूब पर आते हैं, यूट्यूब पर काम करना चाहते हैं, तो सबसे पहली चीज़ जो आपको सीखनी होगी वो आपको रेगुलर रहना सीखना होगा, क्योंकि यहाँ पर जब आपके व्यूज़ नहीं आएंगे, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ेंगे, तो आप बहुत जल्दी डीमोटिवेट हो जाएंगे। लेकिन आपको खुद को डीमोटिवेट नहीं होने देना, और अगर आप डीमोटिवेट नहीं होंगे और काम करते रहेंगे रेगुलरली तो आपका चैनल एक ना एक दिन ज़रूर ग्रो होगा। Thank you so much, thank you, thank you Imran ji, thank you audience.
तो फ्रेंड, इस सिस्टर के चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप जाके इनके चैनल पे विजिट कर सकते हैं। और आप मेरे साथ में collaboration या तो Interview शूट करना चाहते हैं या मुझसे आप मिलना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सअप नंबर और इंस्टा आईडी दोनों मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप ले सकते हैं और मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।